मैं अभी प्रेगनेंसी रूम दिखाता हूँ। कोई भी ब्रीडर अपना प्रेगनेंसी रूम या डिलीवरी रूम नहीं दिखाता, लेकिन मैं आप सबको जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, ये जो नए इस कैनल के काम से जुड़ना चाहते हैं, मैं उन्हें गाइड करने के लिए, एजुकेट करने के लिए बता रहा हूँ, ताकि वो मेरे भाई किसी लॉस में ना जाएं और अच्छे से अच्छी प्रोड्यूसिंग कर सकें।
Hello friends, this is your host Rachit Panghal. अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब करें, क्योंकि हम हमारे चैनल पे पेट्स रिलेटेड वीडियोस बनाते हैं और एक एनिमल न्यूज सीरीज भी चलाते हैं, तो आप इन्हें चेकआउट कर सकते हैं हमारे चैनल में।
नमस्कार, मैं सुनील भाटिया, भाटिया कैनल का ऑनर। हमारा कैनल जो लोकेटेड है नीलोखेड़ी, डिस्ट्रिक्ट करनाल, हरियाणा में। हम सन 2000 से अराउंड इस बिज़नेस के अंदर हैं और 18 से 20 साल हो गए हमें ब्रीडिंग करते हुए। तो आज हम कुछ ब्रीडिंग के बारे में बात करेंगे कि जैसे कि नॉर्थ इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा डिमांड है डॉग्स की, साउथ में भी है, बहुत ज़्यादा प्रचलन चल रहा है डॉग्स का। तो सबको होता है कि हम एक अच्छी ब्रीड अपने घर के अंदर रखें। कोई टॉय ब्रीड है, कोई लार्ज ब्रीड है, कोई जेंट ब्रीड पसंद करता है। तो हम यहाँ पर अपने कैनल पे ब्रीड करते हैं, ब्रीडिंग बाहर से डॉग इंपोर्ट कराते हैं, उसके बाद ब्रीडिंग यहाँ पर करते हैं। 18-20 साल से हम यहाँ पर ब्रीडिंग कर रहे हैं। तो आजकल बहुत नए नए लोग, कुछ यंग लड़के, बहुत से लोग इस बिज़नेस से जुड़ रहे हैं, लेकिन उनको ये नहीं पता कि हमें कितने डॉग रखने चाहिए स्टार्टिंग में, कैसे रखने चाहिए, उनका जो टेक केयर है वो कैसे करना चाहिए, क्या उनका वैक्सीनेशंस होता है और कैसे उनका रख रखाव होता है, उसके बारे में उनको ज्ञान नहीं होता। कुछ ट्रेडर के पास जाके वो डॉग्स ले लेते हैं, लेकिन 1, 2, 3 साल के बाद ही या तो ब्रीड का स्टैंडर्ड बिगाड़ देते हैं या ब्रीड को ख़राब कर देते हैं और ख़ुद भी काफ़ी लॉस में चले जाते हैं। तो आज मैं यही बताऊंगा कि आपने जो भी अगर ये कैनल का काम स्टार्ट करना है आपने, तो अच्छे ब्रीडर के पास जाइए। 1, 2, 4 dog according to your budget, according to your capability, according to your space आप वो लीजिए। उसके बाद उस ब्रीड के बारे में अच्छा सा ज्ञान प्राप्त कीजिए और उसके बाद आप ब्रीडिंग स्टार्ट कीजिए। ब्रीड ये आप देखिए कि आपको पपी से लेना है या सेमी एडल्ट लेना है या सीधा ही एडल्ट परचेज करना है। आप कम से कम 2 या 3 फीमेल्स रख सकते हैं स्टार्टिंग में, क्योंकि आप स्टार्टिंग में मेल लेने का आपको फ़ायदा नहीं होता, जो जिसे हम स्टड डॉग कहते हैं, क्योंकि 10 फीमेल्स के ऊपर आपको एक डॉग रखना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में आपके पास जो बाहर से फीमेल्स क्रॉस होने नहीं आती। स्टार्टिंग में आपके पास 2, 4, 5 फीमेल्स होंगी, आपको उन्हीं से ही नॉलेज आती रहेगी कि हमें कैसे ब्रीड करना है, जब फीमेल डिलीवर करती है पप्स तो उसके पप्स कैसे करवाने हैं और कैसे उनको तैयार करना है 35-40 दिन तक, 50 दिन तक। जब तक आपको खुद ही नॉलेज नहीं होगी तब आप कस्टमर को तब तक आप कैसे सेटिस्फाई करेंगे, या कस्टमर को डॉग डिलीवर करते समय उसका जो सब वैक्सीनेशन रख रखाव नहीं बता पाएंगे। तो अगर आपको अच्छा एक ब्रीडर बनना है तो कम से कम 2 या 4 डॉग स्टार्टिंग में लेके वेल ब्रीड की उसे स्टार्टिंग में ब्रीड करा सकते हैं। उसके बाद अभी हम आपको दिखाएंगे अपने कैनल में कि उनके केजेस कैसे बनाते हैं और कैसे बने रहने चाहिए, गर्मी में उनका कैसे होना चाहिए और सर्दियों में कैसे उनका जो है कि बचाव होना चाहिए, उनका जो फ्लोर वगैरह है, मैट्स वगैरह है, क्या सिस्टम रहना चाहिए। जो डॉग्स के केज हैं वो एटलीस्ट 6 बाय 10, 6 फुट उनकी चौड़ाई और 10 फुट उनकी लंबाई हो, ताकि डॉग अगर घूमना चाहे घूम ले केज के अंदर, पॉटी कर लेता है वो या सुसु कर लेता है एक जगह, तो वो उसमें खुद गंदा ना हो और वो आराम से बैठ सके। 6 बाय 10 का एक आइडल साइज होना चाहिए जो कि KCI का भी स्टैंडर्ड है। डॉग को प्रॉपर टाइम टू टाइम उसकी ब्रशिंग होनी चाहिए। अगर गर्मी है तो गर्मी में आप दिन में 3 बार बात करा सकते हो डॉग को। सर्दी है, सर्दी में वीक में 1 बार या धूप निकले तो आप उसको बात करा सकते हो। बाकी जो कैनल का जो बनाने का स्ट्रक्चर है वो हम अभी आपको अपने कैनल में दिखाएंगे कि कैसा स्ट्रक्चर डॉग्स के लिए तैयार करना चाहिए। आइए मैं आपको अपना कैनल दिखाता हूँ कि हमने किस तरह से कंस्ट्रक्शन कर रखी है कैनल, और डॉग के लिए काफ़ी कन्वीनियंट रहता है इस तरह का स्ट्रक्चर बनाना। आइए प्लीज़। ये जिस एक साइज 6 बाय 10 का तकरीबन साइज है, ये लंबा है जो, इसमें क्या है कि जितनी बड़ी जेंट ब्रीड हो वो आराम से घूम सकती है, मूवमेंट कर सकती है। ये देखिए आप, आइए, एक में हम 2-2 डॉग्स भी रख सकते हैं। अभी गर्मी है तो हमने शेव करा रखे हैं डॉग, ताकि डॉग कन्वीनियंट रहे। सब डॉग्स के ऊपर फैन है अपने अलग अलग। ये देखिए, ये ब्रीड है american akita, और ये यहाँ भी आराम से बिल्कुल बढ़िया खुश महसूस कर रहा है। इसके नीचे मार्बल का फर्श है, ये सुबह शाम क्लीनिंग हो जाती है और आराम से घूम फिर सकता है इसके अंदर, ये आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। ये आप देख रहे हैं ब्रीड अमेरिकन बुली।
ये देखिए सेंट बर्नार्ड है, लेकिन अभी इसके बाल बिल्कुल शेव करा रखे हैं हमने ऑल डॉग्स के, ताकि डॉग्स हैं जो गर्मियों में डॉग्स को उसके हेयर्स की वजह से कोई स्किन इशू ना हो, कोई स्किन की प्रॉब्लम ना हो, इसलिए हमने इन्हें शेव करा रखा है। और टाइम टू टाइम इनकी जो स्किन की मेडिसिन होती है, इनको टिक फ्लीज ना लगे, इसमें वो लगा दी जाती है। और ये जो हमने मार्बल का फ्लोर लगा रखा है, ये इसीलिए लगा रखा है क्योंकि कच्ची मिट्टी के ऊपर सबसे ज्यादा डॉग्स को टिक्स का इशू रहता है, इसलिए हमने ये मार्बल का फर्श लगा रखा है। ये इंग्लिश मैस्टिफ है, अभी 18-19 महीने का हो गया है। ये है smooth hair Saint Bernard, short coat में सेंट बर्नार्ड। कुछ लोग कहते हैं कि हमें बड़े बालों वाला सेंट बर्नार्ड नहीं लेना, लेकिन वो सेंट बर्नार्ड लवर होते हैं, तो उनके लिए हमने ये short hair Saint Bernard America से इंपोर्ट कराया और बहुत अच्छे पपी प्रोड्यूस करता है। ये मेटिंग के लिए भी अवेलेबल है, कोई भी आके करा सकता है। अच्छी प्रूवन फीमेल। ये हमारे लॉन्ग हेयर सेंट बर्नार्ड है, इनके सबके हमने हेयर्स कटा रखे हैं अभी हेड, लेकिन इनके जो हेड हैं वो आपको दिख रहे होंगे एकदम प्रॉपर मार्किंग, प्रॉपर क्वालिटी, हर चीज। ये इंग्लिश मैस्टिफ फीमेल है, अभी लास्ट मंथ इसने लीटर दिया था और ऑलमोस्ट सब पपीज सेल हो गए हैं। ये है अमेरिकन pitbull. वो देखिए पीछे वो कूलर चल रहे हैं बड़े, तो जो डॉग जो पूरे शेड को कूल करते हैं। इसमें बहुत बड़ी बड़ी मोटर्स लगी हुई हैं और वाटरफॉल पानी का बहुत अच्छा जो है पंप लगा रखे हैं, ताकि जो अंदर टेम्परेचर है गर्मी में लू में टेम्परेचर मेंटेन रहे, डॉग्स को हीट स्ट्रोक ना हो, क्योंकि जो ये गर्मी का मौसम होता है जिसमें ये लू वगैरह चलती है, तो इसमें ये कूलर ही डॉग्स को जो है उनका जो टेम्परेचर है वो डाउन रख सकते हैं। बाकी आप ये कैनल देख रहे हैं, ये इसके जो कैबिन्स हैं, कैबिन्स के बाहर नालियां बना रखी हैं ताकि डॉग्स कोई अंदर जो पॉटी कर देता है तो वो पॉटी आराम से साफ करके और सीवरेज तक पहुंच जाए और डॉग कोई गंदा ना हो। इसके पीछे हमने ग्राउंड बना रखा है जहां पे नॉर्मल डॉग्स घूमते हैं सुबह शाम को इवनिंग वॉक के लिए, वो मैं दिखा देता हूं आपको। वैसे ये पीछे जगह है, स्पेस छोड़ रखा है हमने जहां पे डॉग्स सुबह शाम घूम लेते हैं।
मैं आपको अपने अभी प्रेगनेंसी रूम दिखाता हूँ। कोई भी ब्रीडर अपना प्रेगनेंसी रूम या डिलीवरी रूम नहीं दिखाता, लेकिन मैं आप सबको जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं, ये जो नए इस कैनल के काम से जुड़ना चाहते हैं, मैं उन्हें गाइड करने के लिए, एजुकेट करने के लिए बता रहा हूँ, ताकि वो मेरे भाई किसी लॉस में ना जाएं और अच्छे से अच्छी प्रोड्यूसिंग कर सकें। आइए प्लीज़, ये देखिए, ये हमने कैनल बना रखे हैं, तो कैबिन बना रखे हैं डॉग्स के 4x4 के। इसके अंदर क्या है कि हम फीमेल्स को जब रखते हैं तो फीमेल, जैसे कि आपने मेरा बड़ा कैनल देखा होगा, उसमें वो क्या है कि मूवमेंट ज़्यादा होती है, उछल कूद बहुत ज़्यादा करती हैं, जिस वजह से वो कई बार कंसीव नहीं कर पाती। लेकिन यहाँ पे हमने छोटे कैनल बनाए हुए हैं, आप ये देख रहे हैं, ये फीमेल्स दो कंसीव हैं बिल्कुल। अभी इन्होंने अपने निप्पल्स जो हैं शो कर दिए हैं। ये दोनों गोल्डन कलर की फीमेल है और मेरे चैंपियन डॉग से क्रॉस्ड हैं। आइए अब देखिए, जैसे यहाँ से एक फीमेल अभी मैं आपको दिखाऊंगा, उसकी डिलीवरी हो गई है, वो यहाँ से जा चुकी है। तो ये हमने कैनल ब्लीचिंग पाउडर से क्लीन कर दिया है ताकि कोई भी दूसरी फीमेल आए यहाँ पे तो उसको उसका कोई इन्फेक्शन या कोई उसको उससे इन्फेक्शन ना हो। आइए अब आपको दिखाता हूँ, ये अमेरिकन अकीता, ये हमने 10 डेज हो गए मेट करा रखी है फीमेल अमेरिकन अकीता। जो आपने डॉग देखा है मेरा अंदर, Indian champion Joy, son of American import, ये उसी से मेट हुई हुई है। ये यहाँ ला के हमने कैनल में रख दिया। ये देखिए स्मूथ हेयर सेंट बर्नार्ड, ये भी अभी फीमेल क्रॉस कराई है और ये भी छोटे कैबिन में रख दी है ताकि यहाँ पर फीमेल्स ज़्यादा मूवमेंट ना करे, ज़्यादा उछल कूद ना करे और आराम से कंसीव हो। अब मैं लेके चलता हूं आपको अपने डिलीवरी रूम में, जहां पे फीमेल्स आफ्टर कंसीविंग चली जाती हैं डिलीवरी के टाइम। आ जाइए। जैसे अब ये फीमेल है, इसके मैक्सिमम 5 to 6 days रह गए हैं जो कि डिलीवरी होने वाली है इसकी। बेला ये बैठी है आराम से। ये सेंट बर्नार्ड है, इसने अभी 2-3 दिन पहले ही पपीज दी हैं। ये हमारे कुछ रेडी पपी पड़े हुए हैं जो लास्ट लीटर के थे, जो फीमेल्स बड़े कैनल में चली गई हैं, ये उनके कुछ 3-4 पपीज रह गए हैं, बाकी ऑलमोस्ट स्टॉक सब सेल हो चुका है। ये शॉर्ट हेयर सेंट बर्नार्ड है, अगर किसी को चाहिए हो तो इसमें एक मेल और 2 फीमेल्स लेफ्ट हैं हमारे पास। एक लेब्राडोर का मेल लेफ्ट है लास्ट लीटर में, तो वो फॉर सेल अवेलेबल है अगर किसी को चाहिए हो तो। Short hair Saint Bernard. Indian champion Joy, ये अमेरिकन इंपोर्ट का बेटा है डायरेक्ट। और इस ब्रीड में 2 कोट आते हैं, एक वुली कोट और एक सिंगल कोट। ये सिंगल कोट में है क्योंकि इंडिया का वेदर ऐसा नहीं है कि वहाँ पर यहाँ पर वुली कोट जो आसानी से सरवाइव कर सके, क्योंकि कोट कंडीशंस और जो वेदर इश्यूज है उसकी वजह से वुली कोट में प्रॉब्लम्स आती हैं। तो ये जो डॉग है हमारा सिंगल कोट में है और कई लोगों का जो गलत फहमी है कि अकीता बहुत एग्रेसिव होते हैं, ये बहुत ही समझदार नॉटी डॉग है और गार्ड डॉग भी बहुत अच्छा है। और इसका आप देख रहे हैं ये मैक्सिमम ह्यूज हाइट में है हमारे पास डॉग। कुछ लोग अकीता का स्टैंडर्ड ख़राब कर रहे हैं, बहुत अकीतास बेच रहे हैं लेकिन बहुत छोटे छोटे साइज़ के वो अकीता बनते हैं। फिर लोग कहते हैं कि ये क्या है। ये देखिए साइज़ इसका। ये है हमारा dog English mastiff and he is also Indian champion. और आप इसका साइज़ देख रहे हो, अभी सिर्फ ये 17-18 महीने का ही हुआ है और लगभग इसकी हाइट है 34-35 इंच हाइट है इसकी। ग्रेट डेन के बाद सेकंड ह्यूज ब्रीड में इंग्लिश मैस्टिफ को ही माना जाता है। लगभग इनका जो बॉडी वेट है वो 75 से 80 किलो रहता है और इनका जो फूड इनटेक है लगभग 700 से 800 ग्राम पर डे। आपको जब भी पपीज चाहिए हो इसके हमारे पास हैवी रिंकल में, हैवी बोन साइज में पपीज अवेलेबल रहते हैं। अब मैं ये बताना चाहूँगा आपको कि कुछ लोग समझते हैं कि ब्रीडिंग बहुत ही आसान काम है, हमने एक फीमेल ली, उसे मेट कराया एंड पपीज हुए, हमने सेल किए, that's all, छुट्टी। लेकिन breeding is not a easy task. एक अच्छी फीमेल लेके उसके लिए एक अच्छा मेल ढूंढना या तैयार करना मेटिंग के लिए, उसके बाद जब पप्स होते हैं तो उनको पप्स को एक महीने तक हमें सारा दिन सारी रात देख रेख करनी पड़ती है। उसके बाद जाके पप्स तैयार होते हैं और उसके बाद जाके उन्हें जो क्या है कि अच्छे कस्टमर तक पहुंचाया जाता है। कुछ लोग सोचते हैं कि बस ब्रीडिंग कराई हमने और पपीज़ हुए, कैसे भी हुए, जो भी हुए, मार्केट में दिए और छुट्टी। लेकिन ऐसा नहीं है। फीमेल जब ऑन सीज़न होती है, ऑन हीट होती है, उसका प्रॉपर डॉक्टर चेकअप करा के, उसका जो हार्मोन लेवल है चेक करा के, उसके बाद उसे मेट कराया जाता है। उसके बाद उसके जो पप्स होते हैं दिन रात जाके मदर फीड करा के और उसके बाद सेरेलेक पे डाला जाता है उनको, फिर डॉग फूड खिलाया जाता है, पहली वैक्सीनेशन दी जाती है पपी डीपी, उसके बाद आगे का जो सारा प्रोसेस है वो पपी को तैयार किया जाता है। और मैं ये बताना चाहूँगा साथ में आपको, अगर आप अच्छे से ब्रीडिंग कर रहे हैं, सबसे फर्स्ट स्टेप है आपका डॉग ब्रीडिंग का। अगर आप अच्छे से ब्रीडिंग कर रहे हैं और आपके पपीज़ में क्वालिटी दिखती है, हेल्दी रहते हैं आपके पपीज़, तो आपको मार्केट में उसे सेल करने की मशक्क़त नहीं रहती। आप 1 लीटर 2 लीटर जब सेल करेंगे, उसके बाद कस्टमर में आपका जो वो विश्वास है कस्टमर का आपके ऊपर पक्का हो जाएगा और आपका एक ब्रांड नेम बन जाता है। उसके बाद आप अपने पपीज़ आसानी से सेल कर सकते हो। आपको मार्केट के अंदर किसी जैसे और पोल्ट्री बिजनेस में या डेयरी बिजनेस में आपको मिल्क बेचने के लिए या कुछ भी मंडी जाना पड़ता है, ये प्रोसेस करना पड़ता है, वो इसमें ऐसा कुछ नहीं है। इसमें अगर आपकी ब्रीडिंग लेवल अच्छा है, आप अच्छे पपी प्रोड्यूस कर रहे हो, 1-2 लीटर 3 लीटर आपने जब बेच लिए, कस्टमर जो क्या है फिर आपके पास रेफरेंसेस से आता है कि हमें वहाँ से पपी लेना है, हमें उस कैनल से पपी लेना है, वहाँ का पपी अच्छा है, तो ऑटोमेटिक आपका प्रॉफिट इंक्रीज़ होगा। बस फर्स्ट ये है कि आपकी ब्रीडिंग अच्छी होनी चाहिए और आप कस्टमर को चीट मत करो, कस्टमर को अच्छा पपी दो, जो भी दो बता के दो।